राजस्थान में उपचुनाव के दौरान नरेश मीणा प्रत्याशी ने एसडीएम को जो थप्पड़ मारा था, उसके बाद फिर क्या क्या घटित हुआ, चलिए आपको बताते हैं पूरी कहानी। तेरह नवंबर को साढ़े बारह बजे नरेश मीणा ने एसडीएम को मारा थप्पड़। तेरह नवंबर को रात आठ बजे तक हुआ था मतदान। तेरह नवंबर को रात साढ़े नौ बजे पुलिस ने पिकअप को रोका। तेरह नवंबर को ही रात नौ पैंतालीस बजे नरेश मीणा धरने से उठकर पुलिस से मिलने गया। तेरह नवंबर को रात को 10 बजे भीड़ ने नरेश मीणा को पुलिस से छुड़वा लिया था। इसके बाद लाठीचार्ज, आगजनी। तेरह नवंबर को रात 12 बजे तक बवाल के बाद गिरफ्तारी हुई। रात भर पुलिस ने दी दबिश। चौदह नवंबर को फिर सुबह नौ बाईस बजे नरेश मीणा फिर समरावता पहुंचे। चौदह नवंबर को सुबह दस बजे आरएसएस एसोसिएशन ने हड़ताल राजस्थान में कर दी शुरू और 14 नवंबर को दोपहर 12 बजे नरेश मीणा की फिर हो चुकी है गिरफ्तारी। पूरी घटनाक्रम और इसके विरुद्ध कई मुकदमे हैं दर्ज, कई विचाराधीन और कईयों में होनी है गिरफ्तारी, लेकिन इस मुकदमे के अंदर हो चुकी है गिरफ्तारी। उधर नरेश मीणा के समर्थकों से बातचीत करने के लिए कृषि मंत्री किरोड़ीलाल मीणा टोंक से सवाई माधोपुर जाने वाले नेशनल हाईवे 116 पर अलीगढ़ कस्बे के पास नरेश मीणा के समर्थकों से जाम लगा दिया और जमकर नारेबाजी कर रहे हैं। पुलिस जाब्ता मौके पर तैनात है। कृषि मंत्री किरोड़ीलाल मीणा वहां पर नरेश मीणा के समर्थकों से बात करने के लिए पहुंच चुके हैं। चलिए आपको टोंक के एसपी विकास सागवान इस पूरे मसले पर क्या जानकारी दे रहे हैं, पहले वह बता देते हैं, फिर खबर को आगे बढ़ाएंगे।
देखिए, उसको समझाइश की गई कि कानून हाथ में ना ले और अपने आप को समर्पित कर दे। और इनिशियली वो मूड में नहीं थे, लेकिन पुलिस की तैयारी को देखते हुए उनको झुकना पड़ा।
अब कहाँ लेकर गए सर और किन किन मुकदमे में
जो भी जो भी धाराएं उनके लगेंगी, राजकार्य में बाधा, आगजनी करने के संबंध में, वो सब उन पर जो भी विदित हो गए वो कार्रवाई की जाएगी।
पुराने और मामले थे जिनके लिए वो वांछित चल रहे थे?
डेफिनेटली उन सब का भी रिकॉर्ड मंगवाया गया है और उनमें भी गिरफ्तारियाँ होंगी।
टोटल अब तक की कितनी गिरफ्तारी हो चुकी है भाई साहब?
प्लीज काफ़ी डिटेन है, पचास साठ लोग डिटेन हुए, बाकी आगे जो भी इसमें एक्चुअल इन्वॉल्व होंगे उनकी गिरफ्तारियाँ की जाएंगी।
एसपी टोंक विकास सागवान का कहना है कि इनके विरुद्ध 23 मुकदमे लगभग दर्ज हैं, सात में इनकी गिरफ्तारी होनी है। और जो एसडीएम ने केस दर्ज कराया था, थप्पड़ कांड में केस दर्ज कराया था, उसमें उनको गिरफ्तार कर लिया जो उन्होंने जानकारी दी है। आपको बता दें, नरेश मीणा पर तेईस मुकदमे दर्ज है, सात के अंदर गिरफ्तारी इनकी होनी है। अब लगता यही है कि कई दिन नरेश मीणा को जेल के अंदर ही गुजारने पड़ेंगे। परत दा परत जो इन पर मुकदमे दर्ज है सभी में गिरफ्तारियां होंगी, सभी में फिर जो है पूछताछ होगी, रिमांड लेने का काम होगा। तमाम ऐसी बातें पुलिस के स्तर से होने वाली है।
वहीं दूसरी ओर नरेश मीणा ने मीडिया से मुखातिब होते हुए कहा कि पुलिस की भी जांच होनी चाहिए, जो मारपीट की गई है, मेरे समर्थकों को पीटा गया है और जो हमारे समर्थकों को तंग किया गया है, एसडीएम के मामलों की जांच होनी चाहिए। ऐसी बातें वे मीडिया के सम्मुख कहते जरूर नजर आए हैं। हालांकि राजस्थान के देवली उनियारा नरेश मीणा की गिरफ्तारी के बाद फिर बवाल शुरू हो गया है। मीणा के समर्थकों ने पुलिस की गाड़ियों को रोकने की कोशिश की है, चक्का जाम कर दिया है। देवली उनियारा के समरावता गांव की सड़क पर भी टायर जलाए गए हैं। लोगों को खदेड़ने के लिए पुलिस ने हालांकि आंसू गैस के गोले दागे हैं। उपद्रवियों ने भी पुलिस पर हल्का पथराव किया है। नरेश मीणा के समर्थकों ने टोंक से सवाई माधोपुर जाने वाली नेशनल हाईवे 116 पर भी अलीगढ़ कस्बे के पास जाम लगा दिया है। यहां कवरेज करने आए पत्रकारों पर भी प्रदर्शनकारियों ने हमला कर दिया है और उनके कैमरों को तोड़ने की खबर मिल रही है। दरअस दरअसल देवली उनियारा विधानसभा में समरावता टोंक गांव के उपचुनाव के दौरान वोटिंग का बहिष्कार इनके द्वारा किया गया था और निर्दलीय प्रत्याशी नरेश मीणा भी ग्रामीणों के साथ धरने पर बैठे थे। इसी दौरान नरेश मीणा ने अधिकारियों पर जबरन मतदान करवाने का आरोप लगाया था। इसी बात को लेकर एसडीएम अमित चौधरी और नरेश मीणा के बीच में यह थप्पड़ कांड हो गया। उसके बाद फिर वोटिंग का टाइम खत्म होने के बाद पोलिंग पार्टियों को रोकने की कोशिश भी की गई और एसपी विकास सागवान की गाड़ी को भी तोड़ा गया। इस प्रकार हम पूरे घटनाक्रम को देखें तो एक तरह से नरेश मीणा और उसके साथियों के द्वारा सरकारी कार्य में बाधा डालना और अधिकारियों के साथ इस प्रकार का व्यवहार को कोई भी अच्छा नहीं मान रहा है। जय नेताओं के बीच में ऐसी बातें देखने को जब मिलती हैं तो लोगों के मन के अंदर नेताओं के प्रति घृणा सी होने लग जाती है। जो भी हो, अब नरेश मीणा और उसके साथियों की गिरफ्तारी हो चुकी है। अब पुलिस को चाहिए कि सख्त से सख्त कार्रवाई ऐसे नेताओं पर करके लोगों के अंदर एक उदाहरण पेश करने का काम राजस्थान के अंदर अगर किया जाएगा तो कहीं ना कहीं ऐसे जो राजनेता अपनी मनमानी करते हैं और इस प्रकार के कृत्य करते हैं, उनको फिर प्रेरणा मिलकर वे समझदारी करने के प्रति जागने का काम करेंगे। देखते हैं आगे नरेश मीणा और उसके साथियों पर कितनी सख्ती राजस्थान के अंदर की जाती है। कलम न्यूज के लिए गुरुदेव सिंह सैनी की रिपोर्ट।